4G से 5G की और बनने की बाते जीओ और एरटल कर रहा है लेकिन धरातल पर आज भी लोग मोबाइल सिगनल के लिए तरस रहे हैं ऐसा ही ताजा मामला हिमाचल प्रदेश के जिला सिनमोर के पॉंटा पंचायत के कोडगा गाउं का है जहां पर टाउर की सुबदा ना होने की वज़े से कई परिवारों के मोबाइल शोपिस्ट बन गए है एरटल, आइडिया, जीयो कमपनिया बड़ी-बड़ी बाते कर रही है लेकिन धरातल पर इनकी सारी बाते बौनी साबित हो रही है दरसल कोडगा गाउं के साथ लगते भीतरकुई, भारा शेत्र, आदी कस्वों में मोबाइल सिग्नल अपना दम तोड़ चुके हैं जिसके चलते यहां के कई परिवारों के लिए मोबाइल सिर्फ टौर जलाने के काम आ रहे हैं वह स्थानिय यूग को वा, नवीक मंडल कोडगा ने बताया कि इस समस्या को लेकर पिछले दो वर्षों से लगातार स्थानिय विधायक वा परशाशन को लिखित रूप में शिकायत दे चुके हैं लेकिन समस्या आज तक जस्की तस बनी हुई है नवीक मंडल के पढ़ान नवीन शर्मा ने बताया कि इस विशे को लेकर पूर विधायक बलदे तोमर, डीसी सिर्मौर, जिला परिशत सदसेवा, शिमला टेलेकॉम तक इस समस्या को लेकर पत्रा अचार किये गये हैं लेकिन जूटे आशवासन मिल रहे हैं, जिसकी वज़े से शेतर के लोगों को भारी परिशानिया जहिलनी पड़ रही है बहुत दूर आते हैं, कहीं बार कंप्लेंट भी करवाई है, लेकिन यहां पर अभी तक कोई टावर नहीं लगाए, किसी भी कंपनी की सिगनल नहीं होते हैं, यहां पर हमारे गाँ में टावर लगाएं मतों पड़ाने में यो रहा कि ओनलाइन पेपर हो रहा ना तो ओनलाइन के से करेंगे यह तो केसे पड़ाई करेंगे हैं, सारे बच्चे ओनलाइन यहां काम करें तो और लोगाँ बच्चों के पास है ने, तो आधो बच्चे तो आये नहीं हैं चै़ивается अमने ताकि यहां बच्चे के लिए ओनलाईन पड़ाय होती, ना तावर का हां या लाइब टाइम्स टीवी के लिए पॉंटा साहिब से रॉबिन शर्मा की रिपोर्ट शोने शोने एक साथ दूपर